हफ्ते में मल्टीपल टाइम्स आपकी कैट को मेडिकेटेड बाथ दिया जाता है और फंगस एक दो दिन में ठीक नहीं होती, बल्कि आपकी बिल्ली फंगस से रिकवर होने के लिए महीने भी ले सकती है। और फंगस जो अगर आपकी कैट को हो गया है तो वो एक जगह से पूरी बॉडी पर आपकी कैट के फैल सकता है और ये इंसानों में भी हो जाता है। अस्सलाम वालेकुम। आज मेरी वीडियो का टॉपिक है कैट्स में fungal infection, इसकी क्या वजूहात होती है, इसका क्या इलाज है। Fungus basically spore producing organism है। इन्वायरमेंट में जगह जगह पे फंगस के स्पोर्स मौजूद हो सकते हैं। अगर आपकी बिल्ली डायरेक्ट इन स्पोर्स से कंटेक्ट में आ जाती है, जो कि मिट्टी में भी मौजूद हो सकते हैं, अगर ऐसे सोइल से, अगर ऐसे मिट्टी से आपकी बिल्ली कंटेक्ट में आती है और वो फंगस स्पोर उसकी बॉडी पर लग जाते हैं, या जाए कि कोई बिल्ली पहले ही फंगस से मुतासर थी और आपकी बिल्ली उस बिल्ली के साथ कॉन्टेक्ट में आई तो आपकी बिल्ली में भी वो स्पोर्स ट्रांसफर हो सकते हैं। यह फंगस स्पोर्स माहौल में या सोइल में सालों साल जो है सर्वाइव कर सकते हैं, जिंदा रह सकते हैं। और आपकी बिल्ली या तो इंजेस्ट करके यानी कि खा कर या फिर इनहेल करके सांस के जरिए से भी स्पोर्स को अपने अंदर लेकर जा सकती है। और फंगस की वजह से सिर्फ स्किन के ही इशू नहीं हो सकते, बल्कि हो सकता है कि आपकी बिल्ली में रिस्पायरेटरी साइंस यानी सांस लेने में दुश्वारी हो जाए, नर्वस साइंस आए, उसकी जहनी सेहत खराब हो। और फंगस जो अगर आपकी कैट को हो गया तो वो एक जगह से पूरी बॉडी पर आपकी कैट के फैल सकता है। खास करके अबोज और गर्मियों के मौसम में जब आपकी बिल्ली जो है गीली जगह ढूंढती है और वहां पर बैठती है और उसके बाद जो है वो इतनी एफिशिएंटली खुद को साफ नहीं करती, ड्राई नहीं करती, खुश्क नहीं करती, तो बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं कि उसे फंगस ग्रो कर जाए। इसके अलावा अगर आप अपनी कैट को बाथ देते हैं, नहलाते हैं और उसके बाद उसको ड्रायर से अच्छी तरह साफ नहीं करते, उसकी बेली को, पेट को, उसके बाजुओं के नीचे से, टांगों के नीचे से, वहां पर वेटनेस रह जाती है, डैम्पनेस रह जाती है, गीलापन रह जाता है, तो ऐन मुमकिन है कि वहां पर फंगस ग्रो कर जाए और फिर उसे एक जगह से पूरी बॉडी पर कैट के फंगस फैल जाए। इसके अलावा अगर आपकी बिल्ली को एंटीबायोटिक treatment दिया गया है, स्टेरॉइड्स यूज किए गए हैं या इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग्स यूज किए गए हैं, यानी कि आपकी बिल्ली का जो मुदाफ़ती निज़ाम है वो कमजोर है, वीक है, तो ऐसी कैट्स में ये ज्यादा चांसेस होते हैं कि फंगस बहुत इजीली ग्रो कर जाए। और बहुत सी फंगस जो है वो ज़ूनोटिक होती है, यानी कि वो बिल्ली से आप में, ह्यूमंस में, पेट ओनर्स जो होते हैं उनमें ट्रांसफर हो सकती है, बच्चों में हो सकती है अगर वो ऐसे बिल्ली से खेलते हैं जो फंगस से मुतासिर है। ऐसी बिल्ली से जब भी आपने कंटेक्ट करना है, खेलना है, जो, जो भी करना है, तो आपने ग्लव्स पहन कर और प्रॉपर अपने आप को ढक कर उसके साथ कंटेक्ट करना है। मसलन जैसा कि रिंग वर्म्स है जिसे डर्मेटोफाइटोसिस कहा जाता है, वो बिल्लियों में एक आम fungal infection है और ये इंसानों में भी हो जाता है। रिंग वर्म fungal infection में रिंग लाइक पैटर्न बनता है कैट की बॉडी पे, थोड़े थोड़े जगह जगह पे पैचेस बनती है, वहां पे से बाल मुकम्मल तौर पे गिर जाते हैं, हेयर लॉस होता है और हो सकता है कि रेडनेस भी हो जाए, स्वेलिंग हो जाए, इन्फ्लेमेशन हो जाए। और अगर इलाज ना किया जाए तो हो सकता है कि वहाँ पे एब्सेस बन जाए, पस बन जाए या फिर टनल्स बन जाए या ड्रेनिंग ट्रैक्स बन जाए। लिहाजा फंगस का बर वक्त इलाज करना बहुत जरूरी है। रिंगवर्म के अलावा एक और fungal infection है जिसे Cryptococcosis कहा जाता है। यह स्किन यानी जिल्द के अलावा रिस्पिरेटरी निज़ाम, सांस लेने के अमल को, नर्वस सिस्टम, ओकुलर सिस्टम यानी कि आंखों को भी मुतासिर कर सकता है और ये कबूतरों के बिठों से फैलता है। स्किन पे आने वाली अलामत के अलावा फंगस की वजह से बहुत सी दूसरी अलामत भी आ सकती हैं। मसलन कि आपकी बिल्ली को बुखार हो सकता है, वो खाना पीना छोड़ सकती है, निढाल हो सकती है, उसका वजन कम होना शुरू हो जाता है, उसकी नजर आंखें मुतासिर हो सकती है, वो झटके लेने लग सकती है। फंगस के treatment की बात करें तो मुख्तलिफ ओरल मेडिकेशन भी दी जाती है फंगस के लिए कैट की लिवर हेल्थ के मुताबिक, और खास करके शैम्पूज रिकमेंड किए जाते हैं जिससे बिल्ली को बाथ दिया जाता है, मसलन कुराज वगैरह। इसके अलावा टॉपिकल एंटी फंगल थेरेपी दी जाती है जिसमें लाइम सल्फर डिप शामिल है जिससे आपकी कैट के फर पे या बॉडी पर जो भी फंगस स्पोर्स मौजूद है वो काफी हद तक खत्म हो जाते हैं। और ये लाइम सल्फर डिप और कोनाल शैम्पू वगैरह का जो कोर्स ट्रीटमेंट के साथ साथ ही चलता रहता है। हफ्ते में मल्टीपल टाइम्स आपकी कैट को मेडिकेटेड बाथ दिया जाता है। ऑइंटमेंट्स वगैरह, ट्यूब्स वगैरह रिकमेंड की जाती हैं, जो ग्लव्स वगैरह पहन के आप अपनी कैट को लगाते हैं। fungal infection की वजह से जो बाल गिर चुके हैं, हेयर लॉस हुई है, स्किन क्रस्ट है, उसके लिए एंटी फंगल मेडिकेशन दी जाती है, जैसा कि इट्राकोनाजोल, फ्लूकोनाजोल वगैरह। और फंगस एक दो दिन में ठीक नहीं होती, बल्कि आपकी बिल्ली फंगस से रिकवर होने के लिए महीने भी ले सकती है। और जब कैट फंगस से मुकम्मल तौर पर रिकवर कर जाए, उसके बाद भी तीन से चार हफ्ते तक जो है फंगस का इलाज चलता रहता है। आपकी बिल्ली फंगस से मुकम्मल रिकवर कर चुकी है, इसे तब कंफर्म किया जाता है जब दो फंगल कल्चर टेस्ट नेगेटिव आते हैं और आपकी कैट के फर बिल्कुल ठीक हो जाती है, उसके स्किन पे किसी किस्म का फंगल स्पॉट बाकी नहीं रहता। फंगस से बचाव के लिए यही है कि आप अपनी कैट के एनवायरनमेंट को बिल्कुल साफ सुथरा रखें, जहाँ पे वो बैठती है, सोती है, उस जगह को साफ रखें, पानी में ज्यादा ना जाने दें, या जब आप उसे नहलाएं तो उसे मुकम्मल तौर पर ड्रायर से अच्छी तरह साफ करें। अगर आपकी कैट बाहर से आती है, वो गीली है, मट्टी लगी हुई है, तो उसे अच्छी तरह धोए, साफ करें और गीला ना रहने दें। इसके अलावा अगर आपकी कैट को फंगस हो गया तो आप उसे दूसरी बिल्ली से अलहदा कर लें और उस बिल्ली के कॉन्टेक्ट में जो भी खिलौना आया है, जगह आई है, उस जगह को अच्छी तरह साफ करें। अब अगर फंगल इन्फेक्शन की डायग्नोसिस की बात करें तो हम इसकी डीप स्किन स्क्रैपिंग की मदद से, वुड लैम्प टेस्ट की मदद से फंगस को कल्चर करके, बायोप्सी करके या पीसीआर करके डायग्नोज कर सकते हैं कि आपकी कैट को फंगल इन्फेक्शन है या नहीं। अगर आप अपनी कैट को प्रॉपर ट्रीटमेंट देते हैं और बर वक्त इसका इलाज शुरू करवा देते हैं तो आपकी कैट फंगस से हंड्रेड परसेंट रिकवर कर जाती है।